नमस्कार मित्रों, मैं आलोक आपके लिए लेके आया हूं बहुत ही कम समय में किसी क्वेश्चन को सॉल्व करने का तरीका। ये ट्रेंगल के क्वेश्चन आपको बार-बार परेशान करते हैं, जिसमें इमेज काउंटिंग का क्वेश्चन पूछा गया होता है। तीन क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में देखने को बार-बार मिलते हैं। यदि आपको ट्रेंगल ऐसा दिख रहा हो जिसमें किसी वन सिंगल लाइन से पार्टीशन किया गया हो, तो इसके लिए सबसे आसान तरीका है कि आप नंबरिंग करने के बाद उनको आपस में ऐड कर दो, यानी वन प्लस टू कर दोगे बच्चे कितना हो जाएगा थ्री। तुमने कहा सर बिल्कुल सही। इसी तरीके से दूसरे इंपॉर्टेंट डायग्राम की अगर हम बात करें तो ऐसे क्वेश्चन को फाइंड करने के लिए क्या करेंगे, ऐसे क्वेश्चन को फाइंड करने के लिए एक फॉर्मूला लिख लेंगे, टू एन माइनस थ्री कर देंगे। यह इंपॉर्टेंट फॉर्मूला आपको इस क्वेश्चन में सबसे कम समय में क्वेश्चन का आंसर दे सकता है। एन क्या है बच्चे, तो एन यहां पर कितने त्रिभुज से डायग्राम बना है, तो आपको देखने को मिल रहा है एक बड़ा वाला त्रिभुज है और उसके अंदर एक दूसरा त्रिभुज बना हुआ है, मतलब यहां पर एन का मान कितना हो जाएगा दो। फोर मल्टीप्लाई टू माइनस थ्री कर दोगे बच्चे कितना हो जाएगा, एट माइनस थ्री हो गया, और एट माइनस थ्री करेंगे तो कितना हो गया फाइव। मतलब इसमें कुल छोटे त्रिभुजों की संख्या कितनी है पांच। और आज के बाद ऐसे क्वेश्चन में आपको प्रॉब्लम नहीं होनी चाहिए। तीसरा बोला गया है कि इसमें त्रिभुजों की संख्या कितनी है, तो आप इसको क्या करो, एक तरफ से नंबरिंग कर दो, एक दो तीन चार, आपने देखा वन टू थ्री फोर हो गया। और जो सबसे बड़ी संख्या है बस को उसको लेकर के और उसमें मल्टीप्लाई कर दीजिए दो का, चार दूना कितना हो गया आठ। बात समझ में आ रही है? तो ऐसे ही आसान से ट्रिक को फाइंड करने के लिए जुड़िए हमारे WIN classes से, और हर चैप्टर पे हर क्वेश्चंस पे कोई ना कोई एक मिनट दो मिनट का ट्रिक लेके आएंगे जिसमें कहीं ना कहीं आपको बेनिफिट मिलेगा। तो आज के लिए बस इतना ही, बहुत बहुत धन्यवाद, थैंक यू सो मच।